Nitish kumar जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ दिल्ली में दावत करके आए हैं, तब से एक बार फिर बिहार में विपक्ष की नींद उड़ी हुई है। ऐसा बार बार कहा जा रहा है कि क्या nitish kumar फिर से एक बार पाला बदल सकते हैं? क्या nitish kumar को जब इंडिया के गठबंधन में कोई जगह नहीं मिली है तो क्या वो फिर से एक बार पार्टी छोड़कर दूसरे पार्टी या अपने पुराने मित्रों के पास का रास्ता अपना सकते हैं? इस पर तमाम तरह की सरगर्मियाँ बनी हुई है। अभी अभी एक दिन पहले ही nitish kumar ने अपने तमाम जदयू के कार्यकर्ताओं को बुलाकर एक गोपनीय तरीके से बैठक की है, जिस बैठक में कड़े निर्देश जारी किए गए थे। मोबाइल तक बाहर जमा करवा लिया गया था और अंदर से बाहर आने वाले जितने भी कार्यकर्ता थे उनके सबकी जुबान पर एक ही तरह का स्क्रिप्टेड आंसर तैयार था कि 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए वो पूरी तरीके से तैयार हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ, क्यों हुआ, वो तो अंदर की बात है, लेकिन क्या वाकई nitish kumar पलटी मारने के लिए तैयार है, इस पर आज हम बात करने वाले हैं। फिलहाल नमस्कार, मैं प्रकाश चंद्रा और आप देख रहे हैं Prakashvaani. अगर आप यूट्यूब पर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही खबरें आपके लिए लगातार लेकर आते रहते हैं और इससे आपका सपोर्ट भी हमें दिखता है, बनता है, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है। फिलहाल बात खबर की करते हैं। जैसा कि आपको पता है, कुछ दिनों पहले, अभी एक दो दिन पहले खबर आई थी कि nitish kumar दिल्ली में तस्वीरें भी वायरल हुई थी। nitish kumar प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ तो कभी हेमंत सोरेन के साथ तस्वीरें आई थी, जहां दिल्ली में वो राष्ट्रपति भवन के एक भोज में शामिल थे। कहा जा रहा है कि nitish kumar की प्रधानमंत्री से करीबी विपक्ष को चुभ रही है और कहीं ये डर सता रहा है कि कई बार पाला बदलने वाले nitish kumar एक बार फिर से क्या अपनी कुर्सी बचाने के लिए और इंडिया गठबंधन से मन अनुरूप पद न मिलने के कारण क्या फिर से भाजपा में शामिल हो सकते हैं। तो ऐसी इन तमाम बातों पर अब निकलकर बात जो स्पष्ट रूप से सामने आई है उसका क्लियर कट आंसर है नहीं। क्यों? क्योंकि अगर हम तमाम तरह की चीज़ों को देखें, विश्लेषण को समझे, तो दो चीज़ें समझ में आती है। एक समझ में यह आता है कि जो भोज था, जो जी ट्वेंटी समिट में जो राष्ट्राध्यक्षों का भोज था, उसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नहीं बल्कि राष्ट्रपति की तरफ से आयोजित किया गया था। वो राष्ट्रपति के निमंत्रण पर nitish kumar राज्य का प्रतिनिधित्व करते हुए उस भोज में शामिल हुए थे। दूसरी चीज ये है कि गठबंधन को छोड़कर, अभी महागठबंधन को छोड़कर nitish kumar अगर BJP की तरफ कूच करते हैं तो BJP उन्हें मन मुताबिक कुछ भी ऐसा नहीं देने वाली जिसके लिए वो वहां जाएंगे। तो इस, इस बात पर फुल स्टॉप लगता है कि क्या nitish kumar फिर से कहीं जाने की सोच रहे हैं, क्या फिर से पाला बदलने की सोच रहे हैं। इसके अलावा दूसरी अहम बात यह भी है कि अगर उन्हें पाला बदलना ही होता, अगर nitish kumar चाहते कि वो पाला बदल के सरकार में, दूसरे सरकार में पार्टी से मिलकर सरकार बना ले फिर से, और जो वर्तमान गठबंधन की सरकार है उसको बिहार में घिरा दे, तो इसके लिए उन्हें कार्यकर्ताओं के बैठक बुलाने की कोई जरूरत नहीं थी। अगर इस बात की जरूरत nitish kumar समझते तो वो खुद ही ये फैसला कर चुके होते, इसमें कार्यकर्ताओं के बैठक बुलाने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो एक बात यह भी स्पष्ट होती है, इसका मतलब कहीं ना कहीं जाहिर तौर पर nitish kumar के लोकसभा चुनाव के लिए जदयू की तरफ से कुछ अंदरूनी गतिविधियां या कुछ रणनीति बन रही है, जिस पर चर्चा करने के लिए उनको बुलाया गया था। अब फिर सवाल उठता है कि क्या nitish kumar को इंडिया गठबंधन में मनोकूल, मन के अनुरूप पद नहीं मिलने से वो नाराज हैं? क्या Lalan Singh और nitish kumar में ठीक ठाक नहीं चल रहा है? क्योंकि Lalan Singh इस बार अभी जो जदयू का की जो कार्यकर्ताओं की बैठक हुई है उसमें Lalan Singh शामिल नहीं हुए हैं। तो जदयू की तरफ से ये पहले ही स्पष्ट कर दिया गया है कि Lalan Singh डेंगू से ग्रस्त हैं, अभी डेंगू उनको डेंगू हो रखा है, जिसकी वजह से उनका इलाज चल रहा है। यही कारण है कि वो इंडिया गठबंधन के कोऑर्डिनेशन कमेटी को जो बैठक होने वाली है, Tejashwi yadav गए हैं, Lalan Singh को भी जाना था लेकिन वो नहीं गए हैं। इस बैठक में जब जदयू कार्यकर्ताओं की बैठक में भी उनका शामिल नहीं होना साफ यही बताता है कि वो बीमार है और कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए वो शामिल नहीं हो पाए हैं। दूसरी बात की जो चर्चा चल रही है कि क्या nitish kumar को इंडिया गठबंधन कहा जा रहा था कि संयोजक बनाए जाएंगे nitish kumar, फलाना ढमकाना जो भी होगा, प्रधानमंत्री का चेहरा तो दूर, संयोजक तक तो दूर, कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदस्य के रूप में भी nitish kumar को नहीं बनाया गया है, तो क्या nitish kumar दरकिनार कर दिए गए हैं? इस पर भी जानकार बताते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। nitish kumar का कद, lalu yadav का कद गठबंधन में अभी सबसे ऊपर है। ये पूरा गठबंधन, इंडिया गठबंधन ही nitish kumar और lalu yadav के प्रयास से बना है, इसमें कोई इनकार नहीं है। रही बात की आखिर तो फिर क्यों Tejashwi yadav को और Lalan Singh को कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदस्य बनाया गया, जबकि Lalan Singh से ज्यादा ऊपर nitish kumar उनको बनाया जा सकता था। तो देखिए, समझने की चीज है, बिहार में जब 2024 का लोकसभा चुनाव होगा तो बिहार में जातिगत वोट बहुत ज्यादा पड़ते हैं। और रही बात की दोनों पक्ष है, सवर्णों के वोट को भी साधना है और यादवों के वोट को भी साधना है, बैकवर्ड वोट को भी साधना है। तो कहीं ना कहीं lalu yadav की राजनीति कह लीजिए या nitish kumar lalu yadav की सूझबूझ कह लीजिए या फिर जो भी इंडिया गठबंधन के अंदर बात बनी होगी, यही तय किया गया, यही सोचकर साथ फैसला लिया गया है कि Tejashwi yadav एक तरफ जहां यादव या ओबीसी कम्युनिटी को बिलोंग करेंगे, मुस्लिम कम्युनिटी का वोट खींचेंगे, उनकी तर, उनकी तरफ अपना भरोसा रखेंगे और उस वोट बैंक को साधने की कोशिश करेंगे जिसमें यादव, पिछड़ा समाज, मुस्लिम और अन्य पिछड़े समाज है जो भाजपा को नहीं देखना चाहता और पिछड़ा समाज है, वो Tejashwi yadav के साथ खड़े होंगे लोकसभा चुनाव में, कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदस्य के तौर पर वो उनको मैनेज करेंगे। दूसरी तरफ nitish kumar कुर्मी जाति से, जो कि पिछड़ा जाति है, लेकिन Lalan Singh भूमिहार जाति से हैं। तो जब Lalan Singh इस मामले में आगे आते हैं तो Lalan Singh को एक सवर्णों के नेता के तौर पर बिहार में और nitish kumar के सबसे करीबी नेताओं के तौर पर देखा जाता है। तो कहीं ना कहीं Lalan Singh को कोऑर्डिनेशन कमेटी का सदस्य बनाकर इंडिया गठबंधन या लालू प्रसाद यादव की रणनीति ने उसी जातिगत फैक्टर पर चोट करने की कोशिश की है कि Tejashwi yadav एक तरफ अपना पिछड़ा वोट बैंक संभाले, Lalan Singh आगे चलकर जो अगरों के वोट वोट बैंक है उसको संभाले। आपने नोटिस किया होगा कि पिछले कुछ दिनों से Lalan Singh काफी गरज रहे हैं, काफी मुखर हैं और हर चीज पर जितनी मुखरता से वो बोल रहे हैं, ऐसा Lalan Singh इसके पहले बिहार ने नहीं देखा था। तो Lalan Singh का ये तेवर nitish kumar को भी पसंद आ रहा है और ये तेवर हर उस इंसान को पसंद आ रहा है जो Lalan Singh को Lalan Singh की तरह देखना चाहता था। तो कहीं ना कहीं एक पूरा राजनीतिक समीकरण बन चुका है। इंडिया गठबंधन बिहार में खेल करने को तैयार है और उसी हिसाब से nitish kumar चल रहे हैं। nitish kumar माहिर खिलाड़ी है, उनको पता है कब पाला बदलना है, कब नहीं बदलना है। उनको यह भी पता है कि कहां उनकी साख बनी रहेगी, कहां उनकी पूंछ बनी रहेगी और कहां वो कुर्सी पर होकर भी या कुर्सी पर ना होकर भी कुर्सी को गिरा, गिराने की क्षमता रखते हैं। ये nitish kumar अच्छी तरह से जानते हैं। तो nitish kumar को इतना हल्के में लेने की जरूरत नहीं है। nitish kumar फिलहाल कहीं नहीं जा रहे हैं, उनका गठबंधन आज भी महागठबंधन के साथ है। 2025 तक nitish kumar मुख्यमंत्री बिहार के हैं, ये भी तय है। 2025 के बाद Tejashwi yadav बनेंगे, ऐसा nitish kumar खुद भी कह चुके हैं कि इसको अब देश, इसको ही अब राज्य चलाना है। तो हो सकता है वो राजनीतिक रूप से संन्यास ले, लेकिन उसके पहले अगर वो प्रधानमंत्री बने या ना बने, अगर भाजपा केंद्र में 2024 को लोकसभा में हारे या ना हारे, लेकिन अगर बिहार में BJP माकूल सीटें, मतलब 40 में से अगर 20-25 सीटें भी गठबंधन, इंडिया गठबंधन ले आती है और भाजपा को झटका लगता है, तो ये nitish kumar लालू प्रसाद यादव की रणनीति का एक बड़ा, बड़ी सफलता मानी जाएगी, जिसके लिए वो जाने जाते हैं। nitish kumar और lalu yadav का की जो मित्रता है, जो उनका गठबंधन है, जो उनकी सूझबूझ है, अगर बिहार में BJP को लोकसभा चुनाव में रोक देती है तो भले वो प्रधानमंत्री बने ना बने, भले वो देश में केंद्र के में भाजपा की सरकार हारे या जीते, लेकिन बिहार में इसका पूरा श्रेय nitish kumar और लालू प्रसाद यादव को जाएगा। तो फिलहाल ये तमाम सिनेरियो था, ये तमाम समीकरण थे जो आपको बता रहे हैं। nitish kumar अभी कहीं नहीं जा रहे हैं। फिलहाल इस पूरे मुद्दे पर आपको कुछ कहना है तो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो इसको फॉलो कीजिए पेज को, वीडियो को शेयर कीजिए, अपने सुझाव बताइए। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Prakashvaani.